Hello everyone, welcome to agriculture Adda247. Adda परिवार में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं apple. तो जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए। Good evening Arushi, very good evening Madhu. चलिए तो शुरू करते हैं बच्चों अपनी क्लास और देखते हैं कि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, apple में काफ़ी सारी चीज़ें हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं और यहाँ से आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी बनते हैं। तो उन सारे क्वेश्चंस को देखते हुए हम लोग यहाँ पे अपनी क्लास को शुरू करते हैं। ठीक है, थंबनेल पे आपको दिख गया होगा कि आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, apple पढ़ेंगे और यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं आपके। ठीक है बच्चे, तो चलिए शुरू किया जाए आज अपनी क्लास को। चलिए देखते हैं। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप राजस्थान जीट की कर रहे हो, ibps afo की कर रहे हो, या फिर आप किसी और एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो गवर्नमेंट सेक्टर के लिए, तो उन सबके लिए आपको ये एग्रीकल्चर फाउंडेशन की जो हम लोग क्लासेस चला रहे हैं वो आपके एग्ज़ाम्स में सब में काम आने वाली हैं। ठीक है, गुड न्यूज़ आपको मिली गई होगी कि ibps afo का भी हम लोग वाई टी शुरू करने वाले हैं, यानी कि यूट्यूब पे भी शुरू करने वाले हैं, बहुत जल्द आपको अनाउंस किया जाएगा। ठीक है, चलिए गुड इवनिंग सुष्मिता, बहुत अच्छी बात है। शुरू करते हैं अपनी क्लास। आज हम लोग apple पढ़ने वाले हैं और apple का साइंटिफिक नेम जो होता है वो होता है मैलस प्यूमिला। क्या नाम होता है? मैलस प्यूमिला, मैलस डोमेस्टिका, बहुत सारे नाम्स होते हैं, आपने अलग अलग हो सकता है, आपने काफ़ी सारे नाम्स इसके पढ़े होंगे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको कुछ नाम्स दिखाए हैं ताकि आपको अगर कभी इससे हट के कोई नाम मिले तो आप इस बात से कंफ्यूज ना हो कि ये नाम इसके नहीं होते हैं या ये आपने, आपको ऐसा लगता है कि मैं गलत पढ़ रहा हूँ। ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं है, एक क्रॉप के एक से ज़्यादा नाम हो सकते हैं, यानी कि उनको सिनोनिम्स बोलते हैं। जैसे आप अंग्रेजी में पढ़ते हैं ना, पर हिंदी में पढ़ते हैं पर्यायवाची और इंग्लिश में बोलते हैं सिनोनिम्स। ठीक है, तो उसी तरीके से सिनोनिम्स होते हैं, यानी कि उसके सिमिलर नेम्स होते हैं। जैसे इसको मैलस कम्युनिस भी बोलते हैं या इसको पायरस मैलस भी कहते हैं। ठीक है, ये तीनों नाम इसके होते हैं और इन तीनों नाम ही बिल्कुल सही हैं। अगर आपको मिले तो आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। मैलस प्यूमिला, कहीं कहीं आपको मैलस डोमेस्टिका भी लिखा मिलता है। ठीक है, मैलस कम्युनिस या पायरस मैलस, ये वाला नाम थोड़ा ज़्यादा पॉपुलर है कि आजकल ये वाला नाम चलता है, ज़्यादातर आपको मैलस पायरस मैलस लिखा मिलता है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। फैमिली की बात करें, रोजेसी फैमिली है। ठीक है, क्या है? रोजेसी इसकी फैमिली होती है। और अगर ओरिजिन प्लेस की बात करें तो साउथ वेस्ट एशिया। ठीक है, क्या साउथ वेस्ट एशिया, बहुत अच्छे से आप ध्यान रखेंगे कि दक्षिण पश्चिम एशिया, कौन सा? दक्षिण पश्चिम एशिया वाला जो रीजन है वो इसका मूल स्थान पाया जाता है या इसका उत्पत्ति स्थान कहा जाता है। ठीक है, अब साउथ वेस्ट एशिया क्यों मैं आपसे कह रहा हूं कि आप इसको याद रखेंगे, क्योंकि जो कंफ्यूजन होता है वो साउथ ईस्ट एशिया या साउथ वेस्ट एशिया में ही होता है। ठीक है, किसमें? साउथ ईस्ट एशिया में या फिर साउथ वेस्ट एशिया में कंफ्यूजन आपका होता है। तो आप इस बात को बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखेंगे कि apple जो है वो साउथ वेस्ट एशिया में इसका मूल स्थान पाया जाता है। चलिए, इतनी बात समझ में आ गई आपको। ठीक है, अब आगे बढ़ें। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये है आपका apple. आपने बहुत अच्छे से खाया होगा, ठीक है, आप रोज खाते होंगे, शायद है कि आपको बहुत पसंद होए। ठीक है, आपको पसंद होगा। सबने खाया है ना? ऐसा कोई है जिसने ना खाया हो? चाव से खाते हो ना सब लोग? ठीक है, बिल्कुल सही बात है। ये है आपका apple का फ्रूट और साथ में क्या है उसके? उसके है पेड़ साथ में। ठीक है, पेड़ पे फल लगा है। चलिए <coughs> आगे बात करते हैं। एक पुरानी कहावत आपने सुनी होगी कि रोज एक सेब खाओ और डॉक्टर को दूर भगाओ। क्या? रोज एक सेब खाओ और डॉक्टर को दूर भगाओ, ऐसी एक पुरानी कहावत है, आपने खूब सुनी होगी। तो हाँ, बिल्कुल अच्छी बात है, अगर आपने सुनी है तो ये देखो लिखा है, an apple a day keeps the doctor away. क्या लिखा है? An apple a day keeps a doctor away. रोज एक सेब खाओ और डॉक्टर को दूर भगाओ। क्यों ऐसी कहावत कही गई? ऐसी कहावत इसलिए कही गई कि इसमें जो न्यूट्रिशन है, यानी कि जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो काफ़ी अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, जिससे क्या होता है, जिससे हमारी बॉडी है उसको काफ़ी न्यूट्रिशन मिलता है और वो फिट रहती है। ठीक है, जब मैं आपको apple माफ़ करना, जब मैं आपको गुआवा पढ़ा रहा था, क्या पढ़ा रहा था? गुआवा पढ़ा रहा था, ठीक है, तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि गुआवा को क्या कहते हैं? आ, गरीबों का सेब कहते हैं, पुअर मैंस apple कहते हैं, कहते हैं पुअर मैंस apple कहते हैं। ठीक है, तो भैया इसकी तुलना apple से ही क्यों की गई, संतरे से काहे नहीं कर दी गई? हाँ, गुआवा जब हम आपको पढ़ा रहे थे तो हमने आपको बताया था कि इसको पुअर मैंस apple कहते हैं। ठीक है, आपको याद होगा। ठीक है, जब आ, इसकी तुलना अमरूद की सेब से ही क्यों गई, क्यों की गई, किसी और फ्रूट से क्यों नहीं की गई? ठीक है, ये एक थोड़ी सी सोचने वाली बात है। अब सोचने वाली बात क्यों है? क्यों? क्योंकि ये कहावत जो मैंने आपको बताई कि an apple a day keeps the doctor away, तो भैया ये इसलिए कहा गया था कि apple में बहुत सारे न्यूट्रिशन होते हैं, जिसकी वजह से हम क्या करते हैं, हम apple को खाते हैं। और apple थोड़ा सा महंगा होता है, जो गरीब आदमी है यानी कि जो छोटे तबके के लोग हैं उनकी रीच तक नहीं होता है, इसलिए वो लोग अमरूद खा सकते हैं। तो अमरूद में जो न्यूट्रिशन होता है वो लगभग लगभग apple के जैसा ही होता है। ठीक है, अब आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी।
तो लिखा है this is the old proverb which signify the nutritive importance of apple in human diet. कह रहा है कि ये जो कहावत कही गई है वो बताती है कि apple का जो इंपॉर्टेंस है, यानी कि जो न्यूट्रिटिव इंपॉर्टेंस है, वो ह्यूमन डाइट में काफ़ी ज़्यादा महत्व रखती है। ठीक है, कह रहा है apple is a rich source of easily assimilable carbohydrate 13.4% and also fairly rich in calcium, आपका 10 मिलीग्राम प्रति 100 ग्राम। एक तो अच्छा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है और उसके साथ साथ कैल्शियम कितना पाया जाता है, 10 मिलीग्राम प्रति 100 ग्राम पाया जाता है। उसके साथ साथ फास्फोरस पाया जाता है 14 मिलीग्राम प्रति 100 ग्राम और पोटेशियम पाया जाता है 120 मिलीग्राम प्रति 100 ग्राम। ठीक है, <coughs> यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं बच्चे? बताओ यहां तक सारी चीजें क्लियर है? ठीक है, ये बात अब आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। चलिए अब आगे चलते हैं। इसमें कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, फास्फोरस और पोटेशियम जैसे मिनरल्स जो हैं वो पाए जाते हैं, जो बॉडी को इनरिच रखने के लिए, यानी कि न्यूट्रिएंट्स के बिहाफ पे इनरिच रखने के लिए सबसे ज़्यादा क्या होते हैं, अच्छे होते हैं। ठीक है, आगे चलें, आगे चलते हैं तो बात करते हैं क्लाइमेट और सॉइल रिक्वायरमेंट्स की। किसकी? क्लाइमेट और सॉइल रिक्वायरमेंट्स की बात करते हैं कि इसके लिए कैसी क्लाइमेट चाहिए और सॉइल की कंडीशन क्या होनी चाहिए। तो कह रहा है apple is essentially a temperate crop. आपको सबको मालूम है कि टेम्परेट रीजन पे ग्रो करती है, तो कैसी क्रॉप है, टेम्परेट क्रॉप होगी। ठीक है, grown in temperate region of the world under sub tropical zone at altitude 1600 से 2500 मीटर। ठीक है, देखो बच्चा अल्टीट्यूड क्यों इंपॉर्टेंट होता है? एल्टीट्यूड इंपॉर्टेंट इसलिए होता है कि जैसे जैसे आप पहाड़ों की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, जैसे जैसे आप पहाड़ों की तरफ बढ़ते हैं तो जो समुद्र तल से ऊंचाई होती है, जो समुद्र तल से ऊंचाई होती है वो धीरे धीरे इंक्रीज होती रहती है। ठीक है, आपकी टेम्परेट क्रॉप है, टेम्परेट क्रॉप होने की वजह से ये कहाँ जितनी ऊंची जाएगी उतना इसको टेम्परेचर अच्छा मिलेगा और वहाँ पे इसकी ग्रोथ कैसी होगी, अच्छी होगी। यहाँ तक चीज़ें ठीक है। ठीक है, तो कह रहा है 1600 से 2500 मीटर की ऊंचाई तक ग्रो करती है। Above the mean sea level also apple can be grown a very low temperature during the bud rest favors better crop production. ठीक है, यानी कि कह रहा है जब बहुत ज़्यादा कम टेम्परेचर होता है, यानी कि टेम्परेचर आपका लगभग लगभग सात के आसपास चला जाता है, तब भी आपका जो apple है वो वहाँ पे अच्छे से ग्रो करता है। ठीक है, the typical temperate, the typical temperate types require 100 hours Of uninterrupted chilling below seven degree, ये बच्चा डिग्री का निशान है, नीचे आ गया, ठीक है, सेवन डिग्री सेंटीग्रेड कितना कि अगर इसको ग्रो कराना है, apple को ग्रो कराना है तो एक हज़ार घंटे, कितने, एक हज़ार घंटे चिलिंग टेम्परेचर चाहिए सात डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे। कितना, साठ डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे चाहिए, जिसको विंटर रेस्ट कहते हैं या जिसको चिलिंग रिक्वायरमेंट भी कहते हैं। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर है। आगे बात करते हैं, कह रहा है आफ्टर द बड ब्रेक, जब प्लांट्स हमारा कितने एक हज़ार घंटे सर्वाइव कर लेगा, कि उसमें एक हज़ार घंटे सात डिग्री से कम, अ, टेम्परेचर पे पूरे कर लेगा, तब उसमें क्या होगा, तब उसमें नई ग्रोथ स्टार्ट होगी और फ्लावरिंग आपकी आएगी। तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद बड ब्रेक होगी, यानी कि after the bud break during the growth long day hour with light high light intensity, warm days not hot days. दिन गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हॉट नहीं होना चाहिए। टेम्परेचर कितना होगा, बारह से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड। कितना, बारह से पंद्रह degree centigrade and cool nights not freezing nights. ठीक है, ये कब की बात कर रहे हैं, ये बात हम कर रहे हैं जब हमारी बड की ग्रोथ हो चुकी है, यानी कि अब इसमें फ्लावरिंग और उसका सीजन आ रहा है, तब की हम बात कर रहे हैं। रात का टेम्परेचर जो होगा वो सात से आठ डिग्री सेंटीग्रेड होगा, are favourable for production of quality fruits in large quantities. कितना, क्या टेम्परेचर चाहिए फल के उत्पादन के लिए? दिन का टेम्परेचर चाहिए बारह से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड और रात का टेम्परेचर चाहिए सात से आठ डिग्री सेंटीग्रेड, जो सबसे बढ़िया होता है किसके लिए, सबसे अच्छा होता है आपके, अ, apple के प्रोडक्शन के लिए। बोलो यहां तक चीजें क्लियर हैं बच्चे? ठीक है, आगे बात करते हैं, the freezing soil temperature can kill the trees. अगर सॉइल का टेम्परेचर, अगर सॉइल का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, यानी कि फ्रीजिंग टेम्परेचर है, यानी कि माइनस में टेम्परेचर है, ठीक है, तो अगर ऐसी कंडीशन आएगी तो प्लांट्स आपका क्या होगा, तो प्लांट्स के आपके डेथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। ठीक है बच्चे, इतनी बात समझ में आई आपको? चलिए, कह रहा a well drained slightly acidic soil pH साढ़े पाँच से सिक्स पॉइंट फाइव, यानी कि six point five to six point seven, approximately six point five की ही बात कर रहा है। Loam soil with a good depth forty five centimetre is more is considered to be ideal for apple production या apple कल्टीवेशन। ठीक है, देखो यहाँ पे जो याद रखने वाली चीज़ है बच्चे वो है आपकी पीएच, कि आपको कितना पीएच में ग्रो कर सकते हैं। तो आप याद रखेंगे कि स्लाइटली एसिडिक कंडीशन में आप इसको ग्रो करा सकते हैं और साथ-साथ आपकी जो सॉइल है वो डीप होनी चाहिए, यानी कि जो रूट्स हैं उसकी वेल डेवलप हो सकें। अगर आप ये नहीं भी याद करना चाहते हैं तो इसका कोई इतना मैटर नहीं करता है, क्योंकि आपसे इस डेप्थ नहीं पूछेगा कि इसको कितनी डेप्थ चाहिए सॉइल की। ठीक है बच्चे, जो पूछेगा वो कौन सी सॉइल है तो आप बताएंगे स्लाइटली एसिडिक और लोमी सॉइल है, पीएच आपका इतना है 6.5। ठीक है, यहां तक बात समझ में आई बच्चे, कोई समस्या? चलिए, very good, very good evening Shubham and Vibhuti, Vibhuti Bhushan. चलिए चलिए शुरू करते हैं बच्चे, आगे चलते हैं। अब इसके आगे बात करते हैं, बात करते हैं किसकी, प्रोपोगेशन की। ठीक है, बताओ यहां तक कोई समस्या है आपको, किसी को कोई समस्या? अगर किसी को कोई समस्या हो तो कमेंट करो। ठीक है, चलिए देखो बच्चों, अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो आप प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर क्या करिए, ठीक है, ताकि और भी जो लोग हैं वो जुड़ सके, उन तक पहुंच सके। ठीक है, काफ़ी सारे बच्चे हैं जो आ, चाहते हैं कि उनकी भी तैयारी हो जाए, तो आप एक तरीके से आप लोगों के लिए फ्री है, तो कोई कॉस्ट नहीं पड़ रही है, तो आप आराम से इसको शेयर करिए और भी लोग पढ़िए। ठीक है, चलिए आपके जो अपने कॉलेज के ग्रुप वगैरह हैं वहाँ पे आप इसको शेयर ज़रूर करिए। ठीक है, अब हम बात करते हैं किसकी, प्रोपोगेशन की। प्रोपोगेशन की बात करते हैं तो देखते हैं कि इसका जो प्रोपोगेशन है वो कैसे किया जाता है और क्या-क्या चीज़ें रहती हैं प्रोपोगेशन में। तो कह रहा है the apple varieties are propagated by whip और टंग मेथड ऑफ ग्राफ्टिंग। तो apple का जो प्रोपोगेशन है वो व्हिप मेथड से, ठीक है, या आपका टंग ग्राफ्टिंग से किया जाता है। ठीक है, किससे? टंग ग्राफ्टिंग से प्रोपोगेशन किया जाता है। इतनी बात आप समझ गए होंगे। उसके बाद कह रहा है the root stock are either related species such as Malus sylvestris, यानी कि क्रैब apple जिसको कहते हैं। क्या? क्रैब apple जिसको कहते हैं, मैलस साइल्वेस्ट्रिस। इसके बारे में आप ध्यान रखेंगे, क्या ध्यान रखेंगे कि मैलस साइल्वेस्ट्रिस जो है इसको क्रैब apple भी कहते हैं। और बच्चा इसका नाम सीधे सीधे पूछा जाता है कि क्रैब apple किसको कहते हैं। तो मैलस साइल्वेस्ट्रिस को क्रैब apple कहते हैं। दूसरा है आपका मैलस प्यूनिफोलिया और है मैलस सिक्किमनेंसिस और दियर हाइब्रिड्स, डेरिवेटिव्स और सीडलिंग्स प्रोजनीज ऑफ कल्टीवेटेड वैरायटीज। देखो ये कुछ स्पीसीज हैं जिनको एज ए रूट स्टॉक के तौर पर, ठीक है, एज ए रूट स्टॉक के तौर पर क्या करते हैं, ग्रो कराते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। क्रैब apple यानी कि वो ये एक स्पीसीज है apple की, Malus sylvestris, Malus prunifolia, Malus sikkimensis, ये सब क्या है, इनको एज ए रूट स्टॉक के तौर पर ग्रो कराते हैं। ठीक है, आगे हम अभी और जब बढ़ेंगे तो उसमें हम और आपको बताएंगे कि और कौन-कौन से रूट स्टॉक हैं जो ग्रो कराए जाते हैं। ठीक है, तो आपने यहाँ पे समझा कि प्रोपोगेशन बेसिकली किससे करते हैं, तो प्रोपोगेशन मैंने आपको बताया विप ग्राफ्टिंग से और टंग ग्राफ्टिंग से करते हैं। ठीक है, चलिए इतनी बात समझ में आई। यहाँ तक किसी को कोई समस्या? सर आप Horticulture और एनिमल हस्बेंड्री अच्छा पढ़ाते हो, बहुत बहुत धन्यवाद बच्चे। ठीक है, आप लोगों का बस ऐसा ही प्यार मिलता रहे, काफ़ी है हमारे लिए। ठीक है, चलिए तो ये आपका प्रोपोगेशन हो गया। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम बात करते हैं आगे और आगे देखते हैं। अब हम स्पेशली बात करेंगे ऐसे रूट स्टॉक, वो रूट स्टॉक जो सीधे सीधे आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। कैसे सीधे सीधे आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं? देखो इन रूट स्टॉक्स की कुछ अपनी खासियत है, उस खासियत को भी आप ध्यान रखेंगे, वो भी आपसे सीधे सीधे पूछ ली जाती है। सबसे पहले बात करते हैं एम नाइन की। आपने बहुत सुना होगा एम के बारे में। देखो इस एम का क्या मतलब है, इस एम का मतलब है मैलिंग से। किससे? इस एम का नाम होता है मैलिंग। क्या नाम है? इस एम का नाम है मैलिंग। और ये एक रिसर्च सेंटर है, कहाँ पे? इसका पूरा नाम है ईस्ट मैलिंग रिसर्च सेंटर। क्या नाम है? ईस्ट मैलिंग रिसर्च सेंटर। ठीक है, ईस्ट मैलिंग रिसर्च सेंटर जो कि इंग्लैंड में है। कहाँ पे है? इंग्लैंड में है बच्चे। एक बार पूछा गया था आपके पेपर में, मैंने शायद कहीं देखा है कि ये पूछ लिया गया था कि ईस्ट मैलिंग रिसर्च सेंटर कहाँ पे स्टैब्लिश्ड है, तो आप ध्यान रखेंगे कि ये इंग्लैंड में स्टैब्लिश है। तो ये जो रिसर्च सेंटर है, इसी रिसर्च सेंटर पर इस रूट स्टॉक को डेवलप किया गया है, इसीलिए इसका नाम रखा गया है एम से स्टार्ट किया गया है। क्यों? क्योंकि ये एम रिप्रेजेंट करता है मैलिंग को। ठीक है, और इसके बाद इसमें नंबरिंग कर दी गई क्योंकि काफी सारे थे, तो ये एम नाइन है। ये अब आप ध्यान रखेंगे कि एम का क्या मतलब है, एम का मतलब है मैलिंग, और एम नाइन जो है आपका वो है ड्वार्फ रूट स्टॉक। कैसा? ड्वार्फ रूट स्टॉक है। ठीक है बच्चे, उसके बाद आता है आपका एम सत्ताईस। ठीक है, एम सत्ताईस आता है। एम सत्ताईस आपका अल्ट्रा ड्वार्फ होता है। सीधे सीधे पूछा जाता है कि dwarf root stock of apple, तो आप बताएंगे एम नाइन, और ड्वार्फ रूट स्टॉक ऑफ, माफ करना, dwarf root stock of apple तो आप बताएंगे एम नाइन, और ultra dwarf root stock of apple तो आप बताएंगे एम सत्ताईस। ठीक है, इतनी बात समझ में आई।
एनिमल हस्बेंड्री की क्लास कब से है, टाइम बता दिए बच्चा। एनिमल हस्बेंड्री की क्लास चल रही है, शायद सात या आठ क्लासेस हो चुकी हैं, ठीक है। मैं सुबह आपको एक बजे पढ़ाता हूँ, एक पीएम पर, एक से दो बजे हमारी क्लास चलती है, एक से दो पीएम इसी agriculture adda247 पे, ठीक है। एनिमल हस्बेंड्री की जो क्लास चलती है उसकी टाइमिंग है एक से दो पीएम और रोज चलती है, शायद सात या आठ क्लासेस हो चुकी हैं, ठीक है। मुझे टोटल नंबर क्लासेस याद नहीं है, आप एक बार जाके वहाँ पे देख लेंगे, प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, उसमें सारी क्लासेस एक साथ हैं विद सीरियल नंबर के, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ अब आपको ध्यान में रह आ जाएगी कि एम नाइन ड्वार्फ है, क्या है, एम नाइन ड्वार्फ है और एम सत्ताईस अल्ट्रा ड्वार्फ है। यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है और बहुत कंफ्यूजन हो जाता है। उसके बाद है एम सेवन एम एम एक सौ छः, ठीक है, एम सेवन और एम एम एक सौ छः, ठीक है। चलिए, एम सेवन और एम एम एक सौ छः ये कह रहा है टॉलरेंट टू बिलो फ्रीजिंग। ये वाला जो रूट स्टॉक है एम एम एक सौ छः और एम सेवन, ये फ्रीजिंग टेम्परेचर को टॉलरेट करता है। और किस टेम्परेचर को, तो कह रहा माइनस चालीस degree centigrade to minus thirty five, thirty five degree centigrade, लगभग पैंतीस से चालीस डिग्री सेंटीग्रेड माइनस में टेम्परेचर को क्या करता है, रेसिस्टेंट है, टॉलरेंट है उसके लिए, ठीक है बच्चे। कौन सा, एम एम एक सौ छः। और उसके साथ साथ ये एम एम एक सौ छः जो है ये रेसिस्टेंट है वूली एफिड के लिए। वूली एफिड एक इंसेक्ट होता है जो अटैक करता है आपके apple के प्लांट्स पर, उसके लिए ये रेसिस्टेंट है एम एम एक सौ छः। ये भी आपका बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। ये जो चीज़ मैं आपके यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, आप बहुत जब कोशिश करेंगे ढूंढेंगे तब ये सारा कंटेंट आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए बच्चों ध्यान से इसको समझ लो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस आपको बहुत मिलते हैं, सीधे सीधे बिल्कुल पूछता है। एम एम एक सौ छः रेसिस्टेंट टू वूली एफिड है, ये भी बहुत बार पूछा गया है कि वूली एफिड के लिए कौन सा रूट स्टॉक रेसिस्टेंट है, तो आप बताएंगे एम एम एक सौ छः। उसके बाद आता है नॉर्दर्न स्पाई। इस यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है, यहाँ से ये बनता है कि नॉर्दर्न स्पाई किसका रूट स्टॉक है, तो आप बताएंगे apple का है। ये है रेसिस्टेंट टू वूली एफिड और वूली एफिड का नाम है इरियोसोमा लैनिगेरा। क्या नाम है इस वूली एफिड का नाम है इरियोसोमा लैनिगेरा, ठीक है। अब आप इसको ध्यान रखेंगे, नॉर्दर्न स्पाई और एम एम एक सौ छः वूली एफिड के लिए रेसिस्टेंट है। उसके बाद है रोबस्टा फाइव। रोबस्टा फाइव ये डेवलप हुआ है ओटावा में। ओटावा एक जगह पड़ती है कनाडा में। कहाँ पे? कनाडा में एक जगह है ओटावा, वहाँ पे डेवलप किया गया है Canada as a selection of Malus robusta.
मेलस रोबस्टा जो स्पीसीज है apple की, उससे सिलेक्शन करके बनाया गया है कहाँ पे, ये कनाडा में, और इसका नाम रखा गया है रोबस्टा 5। ठीक है, तो अब आप ध्यान रखेंगे कि रोबस्टा 5 जो है वो कहाँ से डेवलप है, तो वो आपका डेवलप है कनाडा से, और किस स्पीसीज के सिलेक्शन से तैयार किया गया है, तो मेलस रोबस्टा स्पीसी के स्पीसीज के सिलेक्शन से तैयार किया गया है, और ये भी रेसिस्टेंट है वोली एफिड के लिए। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन जो बनते हैं सबसे ज़्यादा वो एम एम एक सौ छः से और नॉर्दर्न स्पाई से आपके बनते हैं। उसके बाद कुछ और रूट स्टॉक हैं जिसमें है मार्टन 779 और 793। ये इतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं हैं कि आपसे सीधे सीधे क्वेश्चंस पूछे, लेकिन एग्जामिनर का कुछ भरोसा भी नहीं है, पूछ भी सकता है। ठीक है, तो आपको इसको ध्यान रखना है कि मार्टन 779 एंड 793 भी किसके रूट स्टॉक हैं, ये आपके apple के रूट स्टॉक हैं। बोलो यहाँ तक बच्चे क्लियर है सारी चीज़ें? चलिए यहाँ तक क्लियर है तो अब चलते हैं आगे, बात करते हैं वैरायटीज़ की। वैसे apple में इतनी सारी वैरायटी है, इतनी सारी वैरायटी है कि आप अगर रोज़ भी एक सेब खाएंगे ना तो भी आप इतने आसानी से ख़त्म नहीं कर पाएंगे। ठीक है, रोज़ अगर आप एक डिफरेंट वैरायटी का सेब खाएंगे तब भी आपको कई वर्ष लग जाएंगे सारी वैरायटीज़ को कंप्लीट करने में लिए। ठीक है, बहुत सारी वैरायटीज़ हैं तो इसके लिए हमें ज़्यादा चक्कर में नहीं पड़ना है। जो इंपॉर्टेंट वैरायटी है हमारे हिसाब से, हम लोगों के हिसाब से, क्यों? क्योंकि apple इसलिए इसमें ज़्यादा वैरायटीज़ हैं बच्चे, क्योंकि पूरा यूरोप, अमेरिका, ठीक है, जो भी ये टेम्परेट जोन वाले कंट्रीज़ हैं वहाँ सब जगह क्या किया जाता है, सेब को उगाया जाता है। ठीक है, अपने यहाँ तो फिर भी कम उगाया जाता है क्योंकि अपने यहाँ कुछ ही स्टेट्स हैं जहाँ पे apple की कल्टीवेशन होती है। बाकी यूरोप, अमेरिका, रसिया जैसे अगर देखोगे ना तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा आपका ग्रो कराया जाता है, खासकर यूरोप रीजन में। ठीक है, चलिए वैरायटीज़ की बात करते हैं। तो कह रहा है in India at Himachal Pradesh varieties like king of Pippins, McIntosh, golden delicious, red gold, Starking delicious, yellow Newton and Granny Smith are grown. अब ये कहाँ ग्रो कराई जाती है? ये कराई जाती हैं आपकी रोबस्टा तो बनाना का भी है बच्चा, वो रोबस्टा वैरायटी है, ठीक है, ये मेलस रोबस्टा स्पीसीज है, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। रोबस्टा आ, उसकी वैरायटी है केला की, बिल्कुल सही बात है, इसीलिए इसमें नाम लगा है रोबस्टा 5। तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूजन में नहीं आएंगे कि ये किसकी वैरायटी है, ये वैरायटी नहीं है, ये रूट स्टॉक है जिसको मोस्टली रूट स्टॉक के लिए ग्रो कराया जाता है और मेलस रोबस्टा की स्पीसीज से इसको क्या किया गया है, डेवलप किया गया है, ठीक है। चलिए, तो हिमाचल प्रदेश में कौन सी ग्रो कराई जाती हैं? King of Pippins, McIntosh, golden delicious, red gold, Starking delicious, yellow Newton और ग्रैनी स्मिथ। ये वैरायटी आपकी हिमाचल प्रदेश में ग्रो कराई जाती हैं।
और उसके साथ साथ जम्मू एंड कश्मीर में ग्रो कराई जाती है आयरिस पीच। अब ये मत कहना कि ये पीच लिखा है तो आड़ू की वैरायटी होगी, नहीं बच्चा, ये सेब की है। Iris peach, Cox orange Pippin, उसके बाद है कैरी पिपिन, अम्बरी, लाल सिडार, गोल्डन डिलीशियस, लाल अम्बरी, रेड डिलीशियस, सुनहरी, रजाकवार, उस ये कैसी है, ये सारी वैरायटी हैं जो आपकी जम्मू कश्मीर रीजन में ग्रो कराई जाती है, जिसमें लाल अम्बरी और अम्बरी ये बहुत फेमस वैरायटी हैं जो इंडिया में ग्रो कराई जाती हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आई, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? किसी को कोई समस्या? अगर किसी को कोई समस्या हो तो अभी बताओ, उसकी समस्या का समाधान किया जाए। ठीक है, <clears throat> देखो वैरायटी आपको तभी याद होंगी जब उसको आप बार बार याद करेंगे, बार बार पढ़ेंगे। ठीक है, रटना नहीं है आपको, क्या करना है, आपको सिर्फ दोहराना है। जैसे अभी मैंने यहाँ पे लिखी है तो आप इसको दोहराएंगे, जैसे king of Pippins, McIntosh, golden delicious, red delicious. जैसे एक चीज़ है कि डिलीशियस लगा है तो इसका मतलब सेब की ही होगी। ठीक है, रेड गोल्ड लगा है, गेल गाला लगा है, ये सब कैसे हैं, ये सब आपकी वैरायटी। अगर किसी वैरायटी में गाला लगा है जैसे गेल गाला, तो ये वैरायटी सब आपकी किसकी होंगी, ये आपकी apple की ही वैरायटी होंगी। ठीक है, चलिए इतनी बात समझ में आई आपको यहाँ तक। आगे बात करते हैं अब प्लांटिंग की। किसकी? प्लांटिंग की बात करते हैं और देखते हैं कि प्लांटिंग में क्या-क्या और कैसे करते हैं। ठीक है, चलिए, कह रहा है 60 गुणा 60 गुणा 60 सेंटीमीटर के साइज के पिट खोदते हैं। उसके बाद 5 गुणा 5 मीटर पे क्या करते हैं, प्लांट को प्लांट करते हैं। यानी कि apple की जो प्लांटिंग डिस्टेंस है वो नॉर्मली 5 गुणा 5 मीटर है। और कह रहा है कि for effective fruit set since self incompatibility exist in the most of the cultivars. Self incompatibility अगर आप समझते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझते तो हम आपको समझा दें। सेल्फ इनकम्पैटिबल का मतलब है कि सेल्फ का मतलब है स्वयं और इनकम्पैटिबल का मतलब है कि ऐसी चीज़ें, यानी कि जो मेल और फीमेल पार्ट हैं, यानी कि मेल और जो फीमेल फ्लावर हैं वो मेल फ्लावर फीमेल पे कंपैटिबल नहीं है, यानी कि ये मेल उसी फ्लावर का मेल अपने फीमेल को फर्टाइल करने के लिए कंपैटिबल नहीं है, यानी कि वो अपने फीमेल को फर्टाइल नहीं कर सकता है अपने ही फ्लावर पे, लेकिन अगर वो दूसरे फ्लावर पे जाएगा तो फर्टाइल कर सकता है। तो इसको बोलते हैं सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, यानी कि एक ही फ्लावर के मेल और फीमेल एक दूसरे को फर्टाइल नहीं कर सकते। मेल की केस की बात कर रहा हूँ, मेल फर्टाइल नहीं कर सकता है, तो इसलिए कहते हैं सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, यानी कि क्या है, उसी फ्लावर पे वो मेल कंपैटिबल नहीं है, लेकिन अगर दूसरे उस पे जाएगा तो कंपैटिबल हो जाएगा। ठीक है, तो इसको बोलते हैं सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। जब नर मादा को फर्टाइल नहीं कर पाएगा तो सीधी बात है, आपको मालूम है कि फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस नहीं होगी और फ्रूट का डेवलपमेंट नहीं होगा। तो इस समस्या को ख़त्म करने के लिए हमें वहाँ पे कुछ और वैरायटी लगानी पड़ेगी, यानी कि हमें दूसरी वैरायटी भी लगानी पड़ेगी जो क्या कर सकें, जो वहाँ पे पॉलिनेशन या पॉलिनाइजर के तौर पे काम कर सके, यानी कि उनके पालन जाके उस फ्लावर पे जाएंगे और कंपेटिबल हो जाएंगे और फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। तो इसको कम करने के लिए पॉलिनेटिंग वैरायटीज आर इंटरप्लांटेड, यानी कि उसी ऑर्चर्ड में आपको पॉलिनेटिंग वैरायटी को भी लगाना है। यूजुअली वन इन सिक्स और one in nine plants is used as a pollinizer. कह रहा है कि छः में से एक पौधा या नौ में से एक पौधा, यानी कि अगर नौ प्लांट आप लगाएंगे तो उस नौ प्लांट में आपको एक दूसरा पॉलिनाइजर प्लांट भी लगाना पड़ेगा, ठीक है, या छः में से एक या नौ में से एक, ठीक है। जब आप इस रेशियो से लगाएंगे तब जाके आपका जो ऑर्चर्ड है वो कैसा होगा, अच्छा होगा, और उसमें self fruit, self unfruitful varieties जो है उनके साथ आपको ये पॉलिनाइजर प्लांट्स लगाना पड़ेगा। बोलो बात समझ में आई। उसके बाद कह रहा है in intensive system planting is done as four into two point five metre और less, a complete row of pollinizer is used for every two rows of main variety. ठीक है, कह रहा पॉलिनाइजर वैरायटी लगाओ, और आगे कह रहा है कि इंटेंसिव सिस्टम जब आप प्लांट करोगे, इंटेंसिव सिस्टम से आप प्लांट करोगे तो आपको क्या करना है, तो आपको डिस्टेंस कम कर देनी है। इसी का दूसरा रूप हम अब आगे डिस्कस करने वाले हैं कि इंटेंसिव सिस्टम की बात की है, यानी कि ये चाह रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स और लगाए जाएं। तो अब ज़्यादा से ज़्यादा जब प्लांट्स लगाए जाएंगे तो अब हम लोग क्या लगाएंगे, हम लोग लगाएंगे हाई डेंसिटी प्लांटिंग का करेंगे इस्तेमाल। किसका हम लोग करेंगे हाई डेंसिटी प्लांटिंग का इस्तेमाल। तो हाई डेंसिटी प्लांटिंग में क्या होगा बच्चे, हाई डेंसिटी प्लांटिंग में ज़्यादा पास पास प्लांट्स लगाए जाएंगे, ठीक है। तो कह रहा for this dwarfing root stock like M nine, M M एक सौ छः और एम सत्ताईस। देखो दोनों ड्वार्फ रूट स्टॉक आ गए, क्यों? अब हम जब हाई डेंसिटी प्लांटिंग करेंगे तो पास पास करेंगे तो हमें जो प्लांट है उसका साइज छोटा करना पड़ेगा, तो छोटा तभी होगा जब रूट स्टॉक हमारा कैसा हो, ड्वार्फ हो, ठीक है। Have to be use the graft are planted as a close spacing of दो गुणा एक metre so that fifty five thousand plants per hectare are accommodated. तो यहाँ पे जो याद रखने वाली चीज़ है वो ये है कि जब भी हाई डेंसिटी प्लांटिंग की बात होगी किसकी, तो जो स्पेसिंग रहेगी वो दो गुणा एक मीटर रहेगी। वैसे नॉर्मली कितनी थी, नॉर्मली थी बच्चे पाँच गुणा पाँच मीटर। कितनी थी, पाँच गुणा पाँच मीटर थी, और ये यहाँ पे कितनी रहेगी, दो गुणा एक मीटर, ठीक है। तो बात समझ में आई। देखो बच्चे, अगर हाई डेंसिटी प्लांटिंग में हम और क्लोज प्लांटिंग करेंगे, अगर आपने नाम सुना हो यहाँ पे टटूरा ट्रेलीज का, किसका, टटूरा ट्रेलीज का अगर नाम आपसे सुना है, ठीक है, तो टटूरा ट्रेलीज में जब हम लगाते हैं तो इसमें पौधों की संख्या और ज़्यादा बढ़ जाती है। और इसमें क्या होता है, ये एक ट्रेनिंग का सिस्टम है जिसको apple में इस्तेमाल किया जाता है। ये आपका अल्ट्रा हाई डेंसिटी या मिडो ऑर्चर्डिंग की कैटेगरी में आता है। किसकी? अल्ट्रा हाई डेंसिटी या मिडो ऑर्चर्डिंग की कैटेगरी में आता है, यानी कि इसमें लगभग पचास हज़ार तक प्लांट्स पर हेक्टेयर लग सकते हैं। कितने? पचास हज़ार। ठीक है, सुनने में थोड़ा सा अजीब साउंड करता है, लेकिन ऐसा पॉसिबल है, ऐसी चीज़ें डेवलप हो रही हैं, ठीक है, और इस टेक्निक्स को अपनाया जा रहा है। ठीक है बच्चे, चलिए अब आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं ट्रेनिंग और प्रूनिंग की। किसकी? ट्रेनिंग और प्रूनिंग की। अगर कॉमनली ट्रेनिंग और प्रूनिंग की बात की जाए तो मॉडिफाइड लीडर सिस्टम को अपनाया जाता है। किसको? मॉडिफाइड लीडर सिस्टम को सबसे ज़्यादा अपनाया जाता है। लेकिन अगर हम और भी ट्रेनिंग्स की बात करें तो कुछ और भी ट्रेनिंग्स हैं जो apple में यूज़ की जाती हैं, जैसे cordon system, dwarf pyramid system और स्पेलर सिस्टम, टटूरा ट्रेलीज और लिंकन कैनोपी। ठीक है, ये कुछ और टेक्निक्स हैं जो इस्तेमाल की जाती हैं जिनसे लो डेंसिटी से लेके हाई डेंसिटी तक का, अल्ट्रा हाई डेंसिटी और सुपर हाई डेंसिटी और उसके बाद जैसे मिडो ऑर्चर्डिंग तक के प्लांट्स को हम इसमें ग्रो कर सकते हैं। ठीक है, मिडो ऑर्चर्डिंग का मतलब आप समझ रहे होगे, मिडो ऑर्चर्डिंग यानी कि बहुत ज़्यादा संख्या में प्लांट्स का लगाना, ठीक है, उसको कहते हैं मिडो ऑर्चर्डिंग। ठीक है, चलिए, तो ये ट्रेनिंग है। और प्रूनिंग की बात की जाए तो apple bear fruit buds in past season growth called spur. Apple में जो फ्रूट्स आते हैं वो स्पर पे आते हैं। कुछ वैरायटी हैं जो स्पर पे फ्रूट को ग्रो करती हैं, कुछ वैरायटी हैं जो सूट पे फ्रूट को ग्रो करती हैं। ठीक है, तो इस पर होता क्या है, इस पर आपका होता है पास्ट सीजन ग्रोथ, यानी कि एक साल पुराना जो सूट है वो आपका स्पर कहलाता है, उसी पे आपका फ्रूट आता है। कह रहा in the established spur system the permanent fruit spurs are obtained on the lateral by heading back the leader every year. कह रहा स्पर्स पे फ्रूट आते हैं तो स्पर्स को आपको बना के रखना होता है। सर फर्स्ट ईयर का है या सेकेंड ईयर का है? क्या बच्चा, क्या फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर का है? आप क्या पूछना चाह रहे हैं उस बात को आप बताइए कि आप, ठीक है। तो कह रहा है कि जो स्पर्स आपके आते हैं उसी स्पर्स पे फ्रूट का डेवलपमेंट होता है और उसी स्पर से क्या होता है, आपके उसी स्पर्स पे आपके फ्रूट आते हैं और उसी स्पर को जब, जैसे ये आपका फ्रूट डाल है और इस पे ये स्पर है, जब ये स्पर काफ़ी बड़ा हो जाएगा, मैच्योर हो जाएगा, तो इसको थोड़ा सा दो तिहाई हिस्सा इसका काट देते हैं, यानी कि कुछ हिस्सा इसका काट देते हैं, पूरे स्पर को ख़त्म नहीं करते हैं। ठीक है, तो वही कह रहा है कि स्पर की क्या कर देते हैं, हेडिंग बैक कर देते हैं लगभग दो साल बाद, तीन साल बाद, वो डिपेंड करता है कि इस पर की हाइट कितनी ज़्यादा हो गई है, इस पर प्रोडक्टिव है या नहीं है। अगर नहीं प्रोडक्टिव है तो आपका वो वहाँ पे बढ़ जाता है। ठीक है। अरे बच्चा क्या पूछ रहा है, कैसा सब्जेक्ट फर्स्ट ईयर का है, सेकेंड ईयर का है? ये क्लास आपकी उसके लिए है, आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, आपके अगर सब्जेक्ट्स में, अगर आपके सेमेस्टर में भी Horticulture है तो उसके लिए भी आपकी काम करेगी। अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो मेनली जो फोकस है वो कंपटीशन के बिहाफ से है, चाहे आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो किसी एग्रीकल्चर से, या आप एमएससी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो जैसे यूपी कैटेट, राजस्थान जीट वगैरह की, तो उस सब के लिए आपका ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए ये हो गया ट्रेनिंग और प्रूनिंग। अब बात कर लेते हैं प्लांट प्रोटेक्शन की। किसकी? प्लांट प्रोटेक्शन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे कौन-कौन से प्लांट्स या कौन-कौन सी डिजीज इसमें आती हैं। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी काफ़ी। ठीक है, चलिए, किसी को कोई दिक्कत? शुभम पांडे, आपका जो क्वेरीज है उसको बच्चा पूरा साफ-साफ लिखा करो तो समझ में आएगा। ऐसे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर समझ में नहीं आता कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, मुझे भी समझ में नहीं आता है। ठीक है, चलिए पेस्ट की बात करते हैं। तो पेस्ट में एक एफिड लगता है, एफिड जिसको बोलते हैं इरियोसोमा लेनिगेरम, या इसको बोलते हैं एफिस पॉमी। क्या बोलते हैं इसको? बोलते हैं एफिस पॉमी। ये आपका एफिड है जो किसमें लगता है, जिसको वूली एफिड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसी को? वूली एफिड भी बोलते हैं। वूली एफिड इसको क्यों कहा जाता है? वूल का मतलब होता है ऊन। ऊन आप समझते हो, ऊन देखने में कैसी होती है? वाइट होती है। कैसी होती है? वाइट होती है। और ये इंसेक्ट भी, ये वूली एफिड भी देखने में वाइट होता है। जब इसका अटैक होता है तो ये तने पे क्या करता है? तने पे फीड करता है, यानी कि जो सैप होता है यानी लिक्विड होता है प्लांट का, उसको क्या करता है? सक करता है और प्लांट्स की धीरे धीरे करके डेथ होने लगती है। तो ये इतनी मात्रा में हो जाते हैं कि उस पूरे तने को, यानी कि पूरे प्लांट्स को कवर कर लेते हैं। और आप दूर से अगर देखेंगे तो आपको ये महसूस होगा कि इस प्लांट पे किसी ने कॉटन लगाई है चारों तरफ। क्या लगाई है? स्टेम पे किसी ने कॉटन लगाई है चारों तरफ, यानी कि ये आपका स्टेम है तो इसके चारों तरफ आपको ऐसा महसूस होगा किसी ने कॉटन को लपेट दिया है। इस वजह से ये दूर से देखने में वाइट दिखता है, एकदम कॉटन के जैसा दिखता है या वूल के जैसा दिखता है, इसीलिए इसका नाम रखा गया है वूली एफिड। ठीक है, क्या नाम रखा गया है? वूली एफिड रखा है। साइंटिफिक नेम आप याद रखेंगे, ये सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाता है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, किसी को कोई समस्या? चलिए उसके बाद आती है आपकी एक डिजीज जिसको बोलते हैं apple स्कैब, सबसे इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है वेंचुरिया सब इनइक्वालिस।
क्या नाम है? वेंचुरिया इनइक्वालिस, माफ़ करना सब बोल दिया मैंने, वेंचुरिया इनइक्वालिस। क्या नाम है इसका? जो साइंटिफिक नेम है वो है वेंचुरिया इनइक्वालिस। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और सीधे सीधे एग्जामों में पूछी जाती है कि apple स्कैब किससे होता है, कौन से फंगस से होता है, उसका नाम क्या है, तो आप बताएंगे कि वेंचुरिया इनइक्वालिस से होता है। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, किसी को कोई डाउट? अब बात करते हैं हार्वेस्टिंग की और यील्ड की। Fully mature when start developing colour can be harvested. Fully mature fruits जैसे ही कलर डेवलप करता है उसके बाद उसको हार्वेस्ट कर लिया जाता है। अगर यील्ड की बात करी जाए तो 100 से 150 टन प्रति hectare in medium density planting. कह रहा है जब हम मीडियम डेंसिटी प्लांटिंग का इस्तेमाल करेंगे तब हमारा जो ऑर्चर्ड है यानी कि एक हेक्टेयर में 100 से 150 टन तक प्रोडक्शन दे सकता है। ठीक है, लेकिन अगर मीडियम डेंसिटी से डेंसिटी कम है, नॉर्मल डेंसिटी आप इस्तेमाल कर रहे हो तो प्रोडक्शन आपका इससे कम हो जाएगा। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें आपको समझ में आई। तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें आज हम लोग डिस्कस किए। ठीक है, उसके बाद एक यहाँ पे और इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि जो बच्चे IBPS AFO की तैयारी कर रहे हैं, किसकी? IBPS AFO की तैयारी कर रहे हैं, आ, उनके लिए एक हम लोग और सेशन लेके आ रहे हैं। ठीक है, क्या लेके आ रहे हैं? एक पूरा वीडियो वो लेके आ रहे हैं, जैसे अभी फाउंडेशन का चल रहा है यहाँ पे, इसके अलावा हम लोग और लेके आ रहे हैं आपकी क्लास। I think आपको पता होगा, शायद संदीप सर ने आपके साथ डिस्कस भी किया हो। ठीक है, तो वहाँ पे आप लोग ज़रूर जुड़िएगा। टाइम्स और आ, सारी चीज़ें आपको बहुत जल्द अनाउंस कर दी जाएंगी। अगर नहीं अनाउंस हो पाएंगी तो हो सकता है आपको वेबसाइट पे यानी कि यूट्यूब के जो पेज है हम लोगों का था, ये वाला agriculture adda247 का, वहाँ पे आपको थंबनेल हो सकता है शो होने लगेंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी। उसके बाद ये है एक कंप्लीट वीडियो कोर्स IBPS ASO का, यानी कि असेस Agriculture Field Officers का। इसमें जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अगर परचेज़ करना चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि आपको नीड है तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। इस पर प्री कम मेंस सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। ठीक है, दूसरा ये है complete agriculture foundation video course, जिसमें हम ही लोगों के और सारे वीडियोस आपको यहाँ पे मिलेंगे। आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो उस सारे एग्जाम्स के हिसाब से इसको डिज़ाइन किया गया है, यानी कि आपको कंप्लीट agriculture यहाँ पे मिलने वाला है। IBPS AFO में का जो कोर्स है उसमें IBPS AFO के सिलेबस के हिसाब से वीडियो कोर्स तैयार किया गया है। बाकी हम लोगों ने जैसे अभी आपको बताया कि हम लोग यू आई वाई टी पे यानी कि यूट्यूब पे आपके लिए आ, सेशन लेके आ रहे हैं। ठीक है, हमारी जो पूरी टीम है आप लोगों के लिए पूरा सेशन लेके आ रही कंप्लीट, तो हम लोग यूट्यूब पे रूबरू होंगे। तो जो भी बच्चे आपकी, आपके साथ, आपके जानने वाले, आपके पहचान में agriculture I B P S F O की तैयारी कर रहे हों तो आप उनको ज़रूर इन्फॉर्म करिएगा, उनको बताइएगा कि वहाँ पे सेशन शुरू होने वाला है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों आप लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए, और आप चाहते हैं कि आप सब लोग अच्छे से मेहनत करते रहें और अपना सिलेक्शन पाएँ। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी क्लास। बाकी कल फिर मुलाकात होगी नए सब, नए टॉपिक के साथ, नए सेशन के साथ, तो जुड़ना ना भूलें। और तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। किसी को कोई क्वेरीज हो तो कमेंट करिए, ठीक है।